देश की अर्थव्यवस्था खासकर बैंकिंग के इतिहास में 19 जुलाई का दिन बेहद अहम माना जाता है, क्योंकि 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। उस वक्त ये बैंक देश के बड़े औद्योगिक घराने चला रहे थे। इन बैंकों में Central Bank of India, Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, Dena Bank, UCO Bank, Canara Bank, United Bank, Syndicate Bank, Union Bank of India, Allahabad Bank, Indian Overseas Bank तथा बैंक ऑफ महाराष्ट्र शामिल थे। चौदह निजी बैंकों को राष्ट्रीयकृत करने के अपने फैसले को न्यायोचित ठहराते हुए प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने कहा था कि बैंकिंग को ग्रामीण क्षेत्रों तक ले जाना बेहद जरूरी है, इसलिए यह कदम उठाना पड़ रहा है। हालांकि उन पर आरोप लगा था कि उन्होंने अपने राजनीतिक लाभ के लिए यह कदम उठाया था। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.